ये हसमुख फकीर योगी वीरेंद्र योगी वीरेंद्र दास आप सबों का निमंत्रण करता है वीरेंद्र डियर चैनल पर। प्यारे दोस्तों, इस पूरे विश्व में जो सबसे शक्तिशाली जंतु है, जीव है, उसका नाम है मनुष्य। और मनुष्य में नकारात्मक और सकारात्मक दोनों तरह के विचार हैं। नकारात्मक का मतलब है जंगली शेर की तरह स्वार्थ, क्रोध, लालच, लोभ, जिसे हम यूँ कहें काम, क्रोध, मद, लोभ में लिप्त व्यक्ति अपने लिए जीता हो, कभी किसी की परवाह नहीं करता और जितने भी कुकर्म करना हो वो सब करता है। दूसरे तरह के व्यक्ति होते हैं, वो केवल जीना चाहते हैं। अगर उनको रोटी, कपड़ा, मकान, बिजली, सड़क, पानी, रहने के लिए आवास, रोजगार के लिए नौकरी मिल जाए, चिकित्सा के लिए उपचार मिल जाए, तो इससे ज़्यादा उनको कुछ नहीं चाहिए। वो सर्वोत्तम है और उनकी संख्या 99.9% है, निन्यानवे से ज़्यादा ही है, क्योंकि वो मेजॉरिटी है, वो सबसे ज़्यादा लोग हैं। उनको ज़्यादा कुछ लोभ लालच नहीं होता, वो साधारण मनुष्य हैं, मेरी तरह, आपकी तरह। और दूसरे तरह के जो लोग हैं उनकी भी जिम्मेदारी है, क्योंकि अगर इन लोगों में से कोई कामी, क्रोधी, लोभी, लालची, शैतान, बदमाश, दुष्ट हो जाए तो सबों का सर्वनाश कर देगा। इसीलिए हमें शासन की आवश्यकता है, अनुशासन की आवश्यकता है। इसीलिए राजतंत्र हुआ। राजतंत्र में कुछ एक परिवार वंश के आधार पर राज करते थे। शुरू से ही इतिहास ले लो ग्रीक का, हिंदुस्तान का, मौर्य डायनेस्टी हुआ, अशोका the great हुए, चंद्रगुप्त मौर्य हुए, कनिष्का हुए, अनेक तरह के डायनेस्टी यहाँ राज किया। प्रजा के लिए कितना सोचा मुझे मालूम नहीं है, लेकिन खुद तो राजा ही थे, सारी सुख सुविधाएं उनको प्राप्त थी। लेकिन एक राम राज्य था जो सूर्यवंशी राजा थे, दशरथ, उनके पुत्र थे राम, वो मर्यादा पुरुषोत्तम थे और प्रजा की इतनी सुरक्षा करते थे, इतना ख्याल करते थे कि जब सीता को श्रीलंका से वापस लाया गया तो एक हमारे भाई धोबिया ने अपने पत्नी धोबिन को घर से निकाल दिया, मार मार के उदाहरण दिया सीता का, बोला कि मैं राम नहीं हूँ कि मैं तुम्हें श्रीलंका के रावण के यहाँ छः वर्ष छः महीने रहने के बाद भी वापस रख। राम सीता को जंगलों में भेजवा दिया लक्ष्मण के द्वारा। प्यारे दोस्तों, इस तरह का रामराज की कल्पना गांधी ने किया था, पूरे विश्व में होनी चाहिए। और राम से जुड़े हुए थे भरत। जब राम को कैकेयी ने वनवासित कर दिया था दशरथ के माध्यम से, तो राम के इतने प्रेम करने वाले भरत थे कि उनके खराम को ले आए और गद्दी पर बैठा के उसकी पूजा की और जनता की सेवा की। तो आज का अगर कोई भी प्रशासक नरेंद्र मोदी हो या जो भी हो या जो भी हुए, उनको चाहिए था कि भरत से सीखे, भरत से सीखे। ये प्रजातंत्र में जनता ही भगवान है। ये जनता ने ही प्रजातंत्र में उन लोगों को, उन लोगों को भेजा है। ये ज, ये जनता ने ही उन लोगों को भेजा है। नमस्ते सर, नमस्ते सर। वो जनता ने ही उन लोगों को गद्दी पर बैठाया है। इसलिए उनका उत्तरदायित्व तो होता है कि जनता की पूजा करें, स्वार्थ की पूजा से दूर चले जाए, उदारचित बने। खुद गरज दुनिया में ये इंसान की पहचान है। जो पराई आग में जल जाए वो इंसान है, वो इंसान बने, अपने लिए नहीं जिए। यही सबसे बड़ी मानवता होगी और यही सबसे बड़ी लोकतंत्र की लोकतंत्र की प्रतिष्ठा होगी। लोकतंत्र में लोगों के कल्याण के लिए एक कल्याणकारी सरकार बनता है, जो लोगों के द्वारा, लोगों के लिए, लोगों के कल्याण के लिए समर्पित है। Democracy is the government of the people, by the people, for the people. जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए होता है। बट ये तो जान लीजिए कि मोदी जी भी हैं, वो विश्व के किसी महाराज, किसी भी शासक बादशाह से कम सुविधा नहीं मिलती। लेकिन दिल होना चाहिए दिलदार, दरिया दिल। सुविधा का भोग भोग ले भाई, लेकिन ये नहीं भूलना कि तुम मजदूर नंबर वन हो, तुम जनसेवक हो, जनता के लिए हो, जनता ही तुम्हें इस गद्दी पर बैठाया है। धन्यवाद प्यारे दोस्तों।